हाय फ्रेंड्स, आज के वीडियो में सीखेंगे कि हम abb drive की वायरिंग और प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं। हमारे पास अगर एक potentiometer है, अगर हमें potentiometer से ड्राइव की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज और डिक्रीज करना, एक सेलेक्टर स्विच स्टार्ट स्टॉप के लिए और एक सेलेक्टर स्विच रिवर्स फॉरवर्ड के लिए है, तो हम इसकी वायरिंग कैसे करेंगे और इसके लिए हमें क्या प्रोग्राम करना होगा। सेकंड है हमारे पास मोड, अगर हमारे पास एक स्टार्ट स्टॉप Push button है और एक सेलेक्टर स्विच है, तो स्टार्ट स्टॉप Push button से ड्राइव की स्टार्ट को ड्राइव को स्टार्ट स्टॉप करना और सेलेक्टर स्विच से ड्राइव की डायरेक्शन कैसे चेंज करेंगे और इसकी वायरिंग कैसे करना है। और हमारे पास एक और ऑप्शन है, अगर हम ड्राइव को एक सेलेक्टर स्विच से स्टार्ट फॉरवर्ड में स्टार्ट और उसी सेलेक्टर स्विच से स्टॉप, और सेकंड सेलेक्टर स्विच है जिससे हम ड्राइव को रिवर्स में स्टार्ट और स्टॉप करेंगे। हमारे पास एक और मोड है, अगर ड्राइव को एक सेलेक्टर स्विच से स्टार्ट स्टॉप करना, सेकंड सेलेक्टर स्विच से ड्राइव की डायरेक्शन चेंज करना, Push button के थ्रू हम ड्राइव की फ्रीक्वेंसी कम ज़्यादा कैसे करेंगे और इसकी वायरिंग कैसे करना है, तो ये सीखने के लिए वीडियो को अंत तक के देखते रहिए। हमारे पास ये फर्स्ट मोड है जिसमें हम एक potentiometer से ड्राइव की स्पीड कम ज़्यादा करेंगे और एक सेलेक्टर स्विच है जिससे हम ड्राइव को स्टार्ट स्टॉप करेंगे और सेकंड सेलेक्टर स्विच है जिससे ड्राइव की डायरेक्शन चेंज करेंगे। सबसे पहले हम potentiometer की वायरिंग करना सीखेंगे। तो potentiometer में हमें ये जो सेकंड नंबर का टर्मिनल है वो जो इसमें एरो बना होता है, ये potentiometer डायग्राम बना होता है, तो ये जो एरो बना होता है सेकंड टर्मिनल जो एरो बना होता है potentiometer का एनालॉग आउटपुट होता है, और जो फर्स्ट और थर्ड होता है इसमें हमें 10 वोल्ट सप्लाई देनी होती है। हम ड्राइव से भी इसकी सप्लाई दे सकते हैं और हमें बाहर से भी 10 वोल्ट सप्लाई दे सकते हैं। तो ड्राइव में जो 10 वोल्ट है, 3 और 4 नंबर पर 10 वोल्ट सप्लाई निकलती है। अगर मल्टीमीटर से हम चेक करें तो 3 और 4 पे हमें 10 वोल्ट सप्लाई निकलेगी। तो जो चौथा नंबर टर्मिनल है ड्राइव का वो 10 वोल्ट पॉजिटिव है, जो थर्ड नंबर का टर्मिनल है वो 0 वोल्ट और 2 नंबर का टर्मिनल एनालॉग इनपुट फर्स्ट है। तो हमें जो यहाँ का 2 नंबर है potentiometer का, उसे हमें ड्राइव के इस 2 नंबर से कनेक्ट करना है। इस तरह से हमने potentiometer को ड्राइव से कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे डिजिटल इनपुट की वायरिंग कैसे की है, हमने जो ड्राइव का 11 और 12 नंबर का टर्मिनल है, ड्राइव का 11 और 12 नंबर टर्मिनल है, इसको हमने आपस में शॉर्ट कर दिया है। और जो पॉजिटिव है ड्राइव का, ड्राइव का जो पॉजिटिव 24 वोल्ट है, सोर्स मोड है अभी पीएनपी मोड में भी ड्राइव सेलेक्ट है पीएनपी मोड में, तो हमें जो चौबीस वोल्ट है ड्राइव का, उसको हमने सेलेक्टर स्विच, दोनों सेलेक्टर स्विच के फर्स्ट बट इनपुट पे दे दिया है। स्टार्ट स्टॉप सेलेक्टर स्विच है, इससे हम ड्राइव को स्टार्ट भी करेंगे और स्टॉप भी करेंगे। जब तक सेलेक्टर स्विच ऑन रहेगा तो ड्राइव स्टार्ट रहेगी, सेलेक्टर स्विच को जैसे ही ऑफ करेंगे तो ड्राइव स्टॉप हो जाएगी। ये वन वे सेलेक्टर स्विच है।
और इससे जो आउटपुट निकला फर्स्ट सेलेक्टर स्विच जिससे हम ड्राइव को स्टार्ट स्टॉप करेंगे, उसको हमने डिजिटल इनपुट ड्राइव के डिजिटल इनपुट वन से कनेक्ट कर दिया है। और जो सेकंड सेलेक्टर स्विच है ये भी वन वे सेलेक्टर स्विच है। जैसे ही हम इसको फॉर ऑन रखेंगे, अगर ये सेलेक्टर स्विच ऑन रहेगा तो ड्राइव रिवर्स की कंडीशन में ऑन रहेगी, और जैसे ही अगर ये ऑफ रहेगा तो ड्राइव फॉरवर्ड की कंडीशन में ऑन रहेगी। तो इसके आउट आउटपुट को हमने input number reverse forward selector switch के आउटपुट को हमने इनपुट नंबर टू से कनेक्ट कर दिया है। तो इस तरह से हमने मोड फर्स्ट की वायरिंग की है। अब हमारे पास जो सेकंड मोड था उसकी वायरिंग करना सीखते हैं। ये है सेकंड मोड। अब सेकंड मोड में भी हमने, जैसे हमने फर्स्ट मोड में potentiometer की वायरिंग की थी, उसी तरह से हमने सेकंड मोड में भी potentiometer की वायरिंग की है। इसके बाद अब हम डिजिटल इनपुट की वायरिंग करना सीखते हैं। हमने यहाँ पे जो 24 वोल्ट था 10 नंबर टर्मिनल से निकल रहा है, उसको हमने स्टार्ट बटन, स्टॉप बटन और सेलेक्टर स्विच के फर्स्ट पॉइंट पे हमने कनेक्ट कर दिया है इस तरह से। उसके बाद जो स्टार्ट बटन का आउटपुट है, स्टार्ट बटन है, इसका जो आउटपुट है उसको हमने डिजिटल इनपुट फर्स्ट से कनेक्ट किया है। स्टॉप बटन है, उसका जो आउटपुट है उसको हमने डिजिटल इनपुट टू से कनेक्ट किया है, जो टर्मिनल नंबर चौदह है। और जो सेलेक्टर स्विच है डायरेक्शन सिलेक्शन के लिए, उसका जो आउटपुट है उसको हमने इनपुट नंबर थ्री से कनेक्ट किया है, जो टर्मिनल नंबर पंद्रह है। फर्स्ट मोड की तरह हमने ग्यारह और बारह को शॉर्ट किया है आपस में। ये हो गया हमारा सेकंड मोड की वायरिंग। हमारा थर्ड मोड ये है। थर्ड मोड में भी हमने पहले की तरह ही हमने potentiometer की वायरिंग की है। उसके बाद हमने यहाँ पे डिजिटल इनपुट में स्टार्ट स्टॉप करने के लिए एक सेलेक्टर स्विच लिया है, फॉरवर्ड में स्टार्ट के लिए एक सेलेक्टर स्विच लिया है और एक रिवर्स में स्टार्ट के लिए सेलेक्टर स्विच लिया है। जब इस वाले सेलेक्टर स्विच को ऑन करेंगे तो ड्राइव फॉरवर्ड में ऑन होगी, इसको ऑफ कर देंगे तो ड्राइव फॉरवर्ड में ऑफ हो जाएगी। सेकंड सेलेक्टर स्विच को जैसे ही ऑन करेंगे तो ड्राइव रिवर्स में ऑन होगी और इसको ऑफ करेंगे तो ड्राइव स्टॉप हो जाएगी। फर्स्ट सेलेक्टर स्विच का आउटपुट हमने डिजिटल इनपुट फर्स्ट से कनेक्ट किया है। सेकंड सेलेक्टर स्विच का आउटपुट को हमने डिजिटल इनपुट सेकंड से कनेक्ट किया है। उसके बाद हमारा फोर्थ मोड आता है। इस मोड में हम potentiometer का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमें स्पीड Push button से इंक्रीज और डिक्रीज़ करना है। तो इसमें हमने एक सेलेक्टर स्विच लिया है। इस वाले सेलेक्टर स्विच से ड्राइव को स्टार्ट भी करेंगे, स्टॉप भी करेंगे और सेकंड सेलेक्ट सेलेक्टर स्विच से ड्राइव की डायरेक्शन चेंज करेंगे और जो Push button हमने लिया है फर्स्ट वाले से इंक्रीज, सेकंड वाले से डिक्रीज़ करेंगे। फर्स्ट वाला सेलेक्टर स्विच जिससे हम ड्राइव को स्टार्ट स्टॉप करेंगे, इसको हमने डिजिटल इनपुट फर्स्ट से कनेक्ट किया है। सेकंड वाले सेलेक्टर स्विच जिससे हम ड्राइव के डायरेक्शन चेंज करेंगे उसको हमने डी आई टू से कनेक्ट किया है। ये दोनों selector switch one way selector switch है, जिससे ड्राइव को की स्पीड को इंक्रीज़ करेंगे उस वाले इनपुट को हमने डी आई थ्री से कनेक्ट किया है। डाउन वाले Push button को हमने इनपुट नंबर फोर से कनेक्ट किया है। ये हो गए हमारी वायरिंग। अब हमें ड्राइव में इसकी प्रोग्रामिंग कैसे करनी है, ये है हमारे पास abb drive का user manual A C S five fifty.
सबसे पहले हम पेज नंबर 77 में जाते हैं। ये हमारे पास पेज नंबर 77 है एप्लीकेशन माइक्रोस का। ABB drive में कुछ एप्लीकेशन माइक्रोस होते हैं जिसमें बाय डिफ़ॉल्ट पैरामीटर सेट होते हैं। हमें बस उसका सिलेक्शन करना होता है और इसके अकॉर्डिंग हमें वायरिंग करनी होती है। तो हमें और भी पैरामीटर कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं होती। बहुत मिनिमम पैरामीटर होते हैं जो हमें और सेट करने की ज़रूरत हो, नहीं तो बाय डिफ़ॉल्ट इसे सारे पैरामीटर सेट होते हैं अगर हम उस एप्लीकेशन माइक्रो को सेलेक्ट करते हैं तो। सबसे पहले हम इसका माइक्रोस का पैरामीटर है 9902, एप्लीकेशन माइक्रोस का पैरामीटर है 9902। इसमें हमें माइक्रोस मिल जाएंगे। सबसे पहले आता है माइक्रोस ABB स्टैंडर्ड माइक्रो। अगर हम 9902 में 1 सेलेक्ट करते हैं तो ये हमारा माइक्रो सेलेक्ट हो जाएगा। ये 2 वायर इनपुट आउटपुट कॉन्फ़िगरेशन होता है। इसमें हम 3 कांस्टेंट स्पीड सेट कर सकते हैं। जैसे हमने फर्स्ट मोड हमने वायरिंग की थी, ये हमारा फर्स्ट मोड जिसमें हमने एक potentiometer लिया था और एक start stop के लिए सेलेक्टर स्विच लिया था और ड्राइव के डायरेक्शन के लिए एक सेकंड सेलेक्टर स्विच लिया था। अगर हमें इस मोड की प्रोग्रामिंग करनी है तो हमें पैरामीटर 9902 में 1 सेलेक्ट करना होगा। इसमें एनालॉग इनपुट फर्स्ट potentiometer से ड्राइव की स्पीड कम ज़्यादा होगी और यहाँ पे दिया हुआ digital input first start stop और डिजिटल इनपुट नंबर सेकंड से ड्राइव का डायरेक्शन चेंज होगा। अगर हम 9902 में 1 सेलेक्ट कर देंगे तो ये हमारा प्रोग्राम रन हो जाएगा। तो हमें ड्राइव में इसके अकॉर्डिंग बस वायरिंग करना था और हमें ऑटोमेटिक ड्राइव के सारे पैरामीटर इसके वायरिंग के अकॉर्डिंग सेट हो जाएंगे। उसके बाद सेकंड मोड आता है 3 वायर माइक्रोस। अगर हम 9902 में 2 सेलेक्ट करते हैं, अगर हम 9902 में 2 सेलेक्ट करते हैं तो हमारा 3 वायर माइक्रो सेलेक्ट हो जाएगा। इसमें हम एनालॉग इनपुट से potentiometer के थ्रू हम ड्राइव की स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं और Push button के थ्रू ड्राइव को start stop कर सकते हैं और फॉरवर्ड रिवर्स सेलेक्टर स्विच के थ्रू हम ड्राइव की डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं। ये हमारा सेकंड मोड था। हमने यहाँ पे start stop push button लिया था और डायरेक्शन के लिए सेलेक्टर स्विच लिया था। अगर हमें इस मोड में ड्राइव को ऑन करना है तो हमें पैरामीटर 9902 में 2 करना होगा, तो हमारा ये मोड सेलेक्ट हो जाएगा। हमें बाकी और कोई पैरामीटर चेंज सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमारा थर्ड मोड है, अगर हमें फर्स्ट सेलेक्टर स्विच से ड्राइव को फॉरवर्ड, सेकंड सेलेक्टर स्विच से ड्राइव को रिवर्स करना है और potentiometer से ड्राइव की स्पीड को कम ज़्यादा करना है तो हमें 9902 में हमें क्या सेट करना होगा। थर्ड मोड ये है। अल्टरनेट माइक्रोज, अगर हम 9902 में 3 सेलेक्ट कर देते हैं, अगर हम 9902 में 3 सेलेक्ट कर देते हैं तो हमारा अल्टरनेट माइक्रो सेलेक्ट हो जाएगा। इसमें हम potentiometer के थ्रू ड्राइव की स्पीड कम ज़्यादा और एक सेलेक्टर स्विच से ड्राइव को फॉरवर्ड और सेकंड सेलेक्टर स्विच से ड्राइव को रिवर्स कर सकते हैं। अगर इस कंडीशन में ड्राइव, अगर दोनों सेलेक्टर स्विच, अगर इस कंडीशन में फॉरवर्ड का भी सेलेक्टर स्विच और रिवर्स का भी सेलेक्टर स्विच ऑन रहेगा तो ड्राइव हमारी रन नहीं होगी। यहाँ पे कंडीशन लिखा हुआ है। तो ये हमारा हो गया थर्ड मोड। हमारे पास फोर्थ मोड आता है। अगर हमें ड्राइव को एक सेलेक्टर स्विच से start stop, second selector switch से ड्राइव को फॉरवर्ड रिवर्स और Push button के थ्रू हमें ड्राइव की स्पीड कम ज़्यादा करना है तो हमें 9902 में क्या सेलेक्ट करना होगा। ये आता है मोटर potentiometer मोड। अगर हम 9902 में 4 सेलेक्ट कर देते हैं, 9902 में 4 सेलेक्ट कर देते हैं, फोर्थ मोड सेलेक्ट हो जाएगा, जिसमें हम, हमने यहाँ पे एनालॉग इनपुट नहीं लिया है potentiometer, हमने एक start stop के लिए सेलेक्टर स्विच लिया है। सेकंड सेलेक्टर स्विच हम ड्राइव की डायरेक्शन चेंज करेंगे और एक रेफरेंस लिया है, आप इनपुट नंबर 3 से कनेक्ट किया है Push button, जिससे ड्राइव की स्पीड इंक्रीज होगी। सेकंड Push button जिसको हमने डी आई इनपुट 4 से कनेक्ट किया है, इससे स्पीड डाउन होगी। इस तरह से हमने ड्राइव को एक सेलेक्टर स्विच से start stop कर लिया, सेकंड सेलेक्टर स्विच से ड्राइव की डायरेक्शन चेंज कर ली और Push button के थ्रू हमने ड्राइव की फ्रीक्वेंसी इंक्रीज और डिक्रीज कर ली। ये हो गया हमारे ड्राइव के चारों मोड और इसकी वायरिंग और प्रोग्रामिंग। इसके सिवा हमें माइक, अगर हमें ये कॉन्फ़िगरेशन है, अगर कॉन्फ़िगरेशन हमारा मैच कर रहा है तो हमें ड्राइव में इसके सिवा और कोई।
अगर ये मेरा वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के लिए शेयर कीजिएगा। Okay, thank you.